पीरियड्स एक ऐसा शब्द जिसे सुनते ही लड़कियाँ अपनी नज़रें चुरा लेती हैं और लड़के कान अपने बंद कर लेते हैं। खास तौर पर यह ऐसा तब होता है जब ऑपोजिट सेक्स एक दूसरे के आमने सामने हो। हमारे देश ने जितनी भी तरक्की कर ली हो, लेकिन पीरियड्स को लेकर अभी भी कुछ राज्यों में लोगों की सोच कंजर्वेटिव ही है। यहाँ पर कंजर्वेटिव से मेरा मतलब है सिमटी हुई सोच। कुछ लड़कियाँ इस बात से रिलेट कर पाएँगी कि जब भी वह एक सैनिटरी पैड खरीदने के लिए केमिस्ट शॉप पर जाती हैं तो उन्हें वह सैनिटरी पैड एक क्लियर बैग की बजाय एक ब्लैक पॉलिथीन में पैक करके दिया जाता है। लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि ये काम हम किस सोच और किस मानसिकता के साथ करते हैं? जी हाँ, आज की इस वीडियो में हम उसी सोच और उसी मानसिकता के बारे में बात करेंगे। नमस्कार, मैं गुरलीन और आप देखना शुरू कर चुके हैं news 28। जी हाँ, बात सिर्फ एक लड़की, परिवार, इलाका, कस्बा या फिर एक राज्य की नहीं है, बल्कि बात संपूर्ण देश की मानसिकता की है। माहवारी के समय एक लड़की के आसपास रहने वाले लोग ही उस पर काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं। यूं कह लो इलॉजिकल रिस्ट्रिक्शंस, जैसे कि यहाँ मत जाओ, वहाँ मत बैठो, ढंग से बैठो, ऐसा करोगी तो ये हो जाएगा, वैसा करोगी तो वो हो जाएगा, इस पवित्र स्थान पे मत जाओ, इसे छुओ मत, इसे खराब कर दोगे। ये चीज़ें डेवलप्ड होने के बाद भी अभी भी लोगों की मानसिकता को बयां करती है। Yes, these things doesn't only happen in one state, but it happens in all over India. उम्मीद है अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं और अगर आप एक पुरुष हैं तो ना ही आप शर्म के मारे इस वीडियो को बंद कर देंगे और ना ही अपनी आंखें बंद करेंगे। दरअसल केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान ने कुंबलंगी को देश का पहला पैड फ्री गांव घोषित कर दिया है। यानी अब इस गांव में सैनिटरी पैड्स न मिलेंगे और ना ही इस्तेमाल किए जाएंगे। इससे पहले कि आप नाराज़ हो, हम आपको बता दें कि इस गांव की महिलाएं और लड़कियां अब से सैनिटरी पैड्स के बजाय Menstrual Cups का इस्तेमाल करना शुरू करेंगी। दरअसल एर्नाकुलम के सांसद हिबी ईडन ने प्रधानमंत्री सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत अवलकाई अभियान की शुरुआत की थी। इसका मतलब होता है फॉर हर, यानी महिलाओं लड़कियों के लिए। इस अभियान के तहत 18 साल से ऊपर की महिलाओं को 5000 से ज़्यादा मेंस्ट्रुअल कप बांटे गए हैं। बीते तीन महीनों में महिलाओं को मेंस्ट्रुअल कप इस्तेमाल करने की ट्रेनिंग भी दी गई है। सांसद हिबी ईडन का मानना है कि यह नई पहल सिंथेटिक सैनिटरी पैड से होने वाले प्रदूषण को कम करेगा और तो और महिलाओं के पर्सनल हाइजीन को भी सुनिश्चित करेगा। अब कुछ लोगों के मन में सवाल उठ रहा होगा कि एक्चुअली में मेंस्ट्रुअल कप होता क्या है, तो बताते हैं आपको कि मेंस्ट्रुअल कप एक सिलिकॉन से बड़ा एक छोटा सा कप होता है।
बेहद सॉफ्ट और इजी टू यूज़ और इजी टू स्टोर है। आप इसे अपने पर्स में कैरी कर सकती हैं और ये आपके पर्स में बिल्कुल ज़रा सी जगह लेगा। मेंस्ट्रुअल कप पैड से अलग कैसे हैं? पैड को आप बाहर लगाती हैं यानी अपने अंडरवेयर में, मगर कप को आप अपने प्राइवेट पार्ट में इंसर्ट कर सकती हैं। यह आपका पीरियड ब्लड स्टोर कर लेता है और जब यह भर जाए तो आप इसे टॉयलेट में जाकर खाली भी कर सकती हैं। सिलिकॉन से बने इस कप को आप पानी में उबालकर दोबारा ही रीयूज़ भी कर सकती हैं। यानी 300 से 400 रुपए तक का ये कप आप जब तक चलाना चाहें तब तक चला सकते हो। यह हर महीने होने वाले पैड्स के खर्चे से भी आपको मुक्त करेगा। तो ऐसे में आपको क्या लगता है, केरल का ये इनिशिएटिव कितना सही है और कितना गलत? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने विचार बताएं। तब तक के लिए नमस्कार।